हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी इंग्लिश में किस तरह से आप अपना डेली रूटीन बता सकते हैं। डेली रूटीन जो चीज़ें हम डेली बेसिस में करते हैं, तो करना कुछ भी नहीं है। सेंटेंस बहुत ही सिंपल होता है, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है कि यार एज एम आर लगाऊँ, हैज़ हैव लगाऊँ, थर्ड फॉर्म लगाऊँ, सेकंड फॉर्म लगाऊँ, क्या करूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। सेंटेंस बिल्कुल सिंपल रहेगा। चलिए प्रैक्टिस करते हैं। मैं आपको एग्जाम्पल के तरह से, एग्जाम्पल की मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगी। तो आप अपना डेली रूटीन बताओगे कुछ इस तरह। मैं पाँच बजे उठती हूँ। I wake up at five o'clock. जब भी हम टाइम की बात कर रहे होते हैं हम अक्सर एट लगाते हैं। So I wake up at five o'clock. फिर मैं रनिंग पर जाती हूँ, तो क्या बोलेंगे? I go for running. I have, I is M R, कुछ भी नहीं लगाना है, आप बहुत ही सिंपल तरीके से बनाओगे। I go for a morning walk. उसके बाद अगर आपको बोलना है कि उसके बाद मैं अपना ब्रेकफास्ट बनाती हूँ, तो आप बोल सकते हो आई प्रिपेयर माई ब्रेकफास्ट। आपको अगर बोलना हो कि मैं खाना खाती हूँ, तो आप बोलोगे I eat my lunch. Lunch हम दोपहर के खाने के लिए यूज़ करते हैं। अगर आपको रात के खाने के लिए बोलना हो तो I eat my dinner. Eat की जगह हम हैव भी बोल सकते हैं, क्योंकि हैव का मतलब ये भी होता है कंज्यूम करना। तो जब हम कोई चीज़ खाते हैं, आई हैव माई ब्रेकफास्ट, मैं अपना लंच खा, अपना ब्रेकफास्ट खाती हूँ, आई हैव माई ब्रेकफास्ट. मैं इस कंपनी में काम करती हूँ, I work in this company. Dash dash, company का नाम कुछ भी हो सकता है जहाँ पर भी आप वर्क करते हो। जैसे मैं ऐसे स्कूल में पढ़ाती हूँ, so I teach in this school. अब जैसे कि मैं यूट्यूब पर पढ़ाती हूँ तो मैं कहूँगी I teach on YouTube. I hope आपको समझ में आया होगा। तो हमेशा जब भी आपको ऐसी चीज़ों के बारे में बात करनी है जो कि आपके डेली रूटीन का पार्ट है, सेंटेंस स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल रहेगा। जो भी आपको करना है बस सिंपल सा सेंटेंस बनाना है। तो नेक्स्ट टाइम जब आपसे कोई पूछता है कि यार कहाँ रहते हो, वेयर डू यू लिव, तो आप कंफ्यूज मत होना, सिंपल सा बोल देना I live in Gwalior, I live in Mumbai, क्योंकि कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही सिंपल है, है ना। तो इस तरीके से हम अपना डेली रूटीन किसी को बताते हैं और जो भी चीज़ें हम डेली बेसिस पे करते हैं उन से, उस, उसमें हम इस तरीके से सेंटेंसेस बनाते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। इस वीडियो को आज हम इतना ही शॉर्ट रखेंगे और आज मैं चाहती हूँ कि आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो अगर आपको प्रॉपरली समझ में आ गया है तो कमेंट सेक्शन में आप सब आज अपना डेली रूटीन मेरे साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट सेशन में मैं आपको आगे का बताऊंगी कि हम क्वेश्चंस कैसे पूछते हैं और किस तरह से हम नेगेटिव सेंटेंसेस के बारे में बात करते हैं। Till the time keep watching, happy learning.